Welcome to Steno Dictation. Dictation पाँच सेकंड बाद शुरू होगा। रेडी स्टार्ट। महाराष्ट्र में पालघर के गढ़चिंचले गाँव में मॉब लीचिंग की घटना दो तरह के उन्मादी वायरस के रूप में उभर कर सामने आई है। पहला भीड़ का उन्माद, जिसकी करतूत से यह शर्मनाक घटना हुई, और दूसरा सोशल मीडिया के जरिए फैलाए जाने वाला वह उन्मादी वायरस, जिससे इस प्रकरण को सियासी व मजहबी रंग देने की कोशिशें भी होती दिख रही हैं। महाराष्ट्र सरकार की तरफ से जो बयान दिया गया है, उसके अनुसार भीड़ ने बच्चा चोर गिरोह होने के शक में दो साधुओं समेत तीनों की पीट पीट कर हत्या कर दी। इस प्रकरण को लेकर सियासी घमासान इस कदर उठा है कि अखिल भारतीय अखाड़ा परिषद तक ने लॉकडाउन खुलने के बाद साधु संतों के महाराष्ट्र कूच की चेतावनी दे दी है। यह अवश्य है कि हर बार मॉब लीचिंग को लेकर दुनिया भर में शोर मचा देने वाले उन पत्रकारों, लेखकों, राजनेताओं और फिल्मकारों की इस घटना पर चुप्पी आश्चर्यजनक रही। इस तरह की चुप्पी सोशल मीडिया पर छाए उन आरोपों की पुष्टि करती है कि ऐसे बुद्धिजीवियों का स्वयं का नजरिया पक्षपातपूर्ण रहता है। विपक्ष प्रदेश में कानून व्यवस्था को लेकर उद्धव ठाकरे सरकार पर सवाल उठा रहा है। यह बात और है कि महाराष्ट्र सरकार ने इस मामले में 110 लोगों को गिरफ्तार कर और दो पुलिसकर्मियों को निलंबित करते हुए जाँच का ऐलान कर दिया।
हालाँकि पुलिस पर आरोप है कि उसने जो तत्परता आरोपियों की गिरफ्तारी में दिखाई, वैसी यदि तीनों को बचाने में दिखाई होती तो यह दुर्भाग्यपूर्ण घटना टाली जा सकती थी। वन विभाग के गश्त कर रहे दो अधिकारी इन तीनों को भीड़ से बचाकर अपने दफ्तर ले आए थे। जाहिर है कि इसकी इत्तला भी पुलिस को ज़रूर दी गई होगी, तो फिर पुलिस बिना तैयारी वहां क्यों गई? घटना के जो वीडियो भी बता रहे हैं कि किस प्रकार कानून के रखवाले भीड़ के आगे बेबस नज़र आ रहे थे। बच्चा चोर गिरोह से जुड़े होने के शक में मॉब लिंचिंग के मामले पहले भी हुए हैं। इस प्रकरण में भी क्षेत्र के आदिवासी बच्चा चोर गिरोह के सक्रिय होने की अफवाह से डरे हुए थे। लेकिन लॉकडाउन के दौरान इतनी भीड़ का सड़क पर आना भी सवाल खड़े करता है। भीड़ खुद कानून का काम करने लगे, इसे किसी भी सूरत में इजाज़त नहीं होनी चाहिए। बड़ी चिंता ऐसे मामलों को सांप्रदायिक रंग देने की है, जो मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे के बयान में भी दिखती है। दरअसल सोशल मीडिया के इस्तेमाल ने अफवाहों को तेज़ी से फैलाने का काम किया है। ऐसे माहौल में जब समूचा देश कोरोना संक्रमण के खतरे से एकजुट होकर मुकाबला करता दिख रहा है, आपसी विद्वेष न पनपे, इसका भी ध्यान रखना होगा। उकसाने वाले संदेशों का आदान प्रदान सामाजिक समरसता को भंग करने वाला हो सकता है। स्टॉप।